हेलो एवरीवन, क्या हाल है आप सभी के। अगर आप SSC exams की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप आगे चल के सीईटी exams देने वाले हैं तो ये समय बहुत अच्छा है अपनी तैयारी Unacademy Plus के साथ करने का। अगर आप इस समय Unacademy Plus का SSC bank combo चूज करते हैं दो साल का और उसमें डिस्काउंट कोड PMYT लगाते हैं तो आपको डिस्काउंट तो मिलेगा ही, उसके साथ साथ जो दो साल का प्लान है उसमें पूरा एक साल आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा। That is, अगर मैं दो साल का प्लान चूज करता हूँ और कोड PMYT लगाता हूँ तो उसमें मुझे तीन साल के लिए SSC कैटेगरी एंड तीन साल के लिए बैंकिंग कैटेगरी मेरे लिए पूरे तरीके खुल जाती है। इन दोनों कैटेगरीज में किसी भी एजुकेटर का कोई भी कोर्स मैं कभी भी देख सकता हूँ, कोई भी टेस्ट सीरीज लगा सकता हूँ, कोई भी मॉक टेस्ट दे सकता हूँ, कोई भी अपना डाउट क्लियरिंग सेशन में अटेंड कर सकता हूँ। सभी की सभी एजुकेटर्स की क्लास पीडीएफ हम इसमें डाउनलोड कर सकते हैं। एंड अगर मैं SSC exams की तैयारी करना चाहता हूँ सिर्फ, तो सेम तरीका आपको दो साल का प्लान चूज करना है, PMYT code लगाना है और उसमें आपको आठ महीने बिल्कुल फ्री मिल जाते हैं। That is चौबीस महीने की जगह आपको उसमें आठ महीने एक्स्ट्रा यानी बत्तीस महीने मिलते हैं। अगर आप एक साल का प्लान चूज करते हैं SSC bank कॉम्बो का तो उसमें छह महीने फ्री हैं, that is बारह की जगह अठारह महीने मिलेंगे। एंड अगर आप एक साल का SSC का प्लान चूज करते हैं तो उसमें चार महीने फ्री हैं, that is आप अगर बारह महीने का प्लान लेते हैं तो आपको सोलह महीने मिलेंगे। इन एनी केस आप इनमें से कोई सा भी प्लान चूज करें, मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए आपका जो कोड है वो PMYT है। इस कोड को लगा के आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। अच्छे से अपनी तैयारी को करिए। बाकी आपसे मिलते हैं क्लासेस में। Thank you so much, God bless.
आज हम लोग बात करेंगे एक टॉपिक की जिसका नाम है coding decoding. आप सभी को पता है कि SSC cgl में एक से दो सवाल आपके coding decoding से रहता है। तो आज हम ये जानेंगे किस तरह के क्वेश्चंस आपके SSC में पूछे जाते हैं और आपका अप्रोच कैसा होना चाहिए ट्रिक के साथ, ताकि आप उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सको। ठीक है, तो बताइए मेरी आवाज़ आ रही है प्रॉपर? स्टूडेंट्स अगर मेरी आवाज़ प्रॉपर आ रही होगी तो कमेंट करके बताना। अभी हम बात करेंगे coding decoding की। देखो सबसे पहले तो मुझे एक बात बताओ कि कोडिंग का मतलब क्या होता है। कोडिंग का मतलब होता है कि कोड्स बनाना। कोड्स का मतलब होता है कि किसी चीज़ को सीक्रेट फॉर्म में कन्वर्ट करना। ठीक है, जैसे कि अगर मैंने कोई लैंग्वेज कहा, मैंने कोई स्टेटमेंट बोला, अगर उसको हम सीक्रेट फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे that is called, that process is called coding. और फिर से उस सीक्रेट लैंग्वेज को फिर से डिकोड करा हमने, मतलब लैंग्वेज में रिकन्वर्ट किया, तो उसको हम क्या बोलेंगे, डिकोडिंग बोलेंगे। यानी कि coding decoding क्या होता है, एक म्यूचुअल प्रोसेस है जिसको कि हम दोनों क्या करते हैं, कोडिंग करते हैं और फिर उसको डिकोड करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल देखो बेसिकली क्या है, coding decoding में तीन तरह की coding decoding आती है आपको SSC cgl में। सबसे पहला जो होता है वो होता है अल्फ़ाबेटिकल कोडिंग। ठीक है, मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ बता दे रहा हूँ यहाँ पे। जो पहली टाइप की कोडिंग होती है वो होती है अल्फ़ाबेटिकल कोडिंग। जो सेकेंड टाइप का कोड होता है वो होता है नंबर कोडिंग। और जो थर्ड टाइप का coding decoding जो होता है वो होता है सब्सटीट्यूशनल। सब्सटीट्यूशनल ये आप सभी को मालूम भी होगा, बहुत जगह आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, देख रखा होगा। ठीक है, तो यही बेसिकली तीन तरह के सवाल आपके आ, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में बनते हैं, पूछे जाते हैं। ठीक है, अल्फ़ाबेटिकल, नंबर एंड सब्सटीट्यूशनल। देखिए कुछ बच्चे सब्सटीट्यूशनल को चाइनीज कोडिंग भी बोलते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा कि आ, बोलते हैं ना कि दिस इज ट्रेन तो कै पोचे या समथिंग लाइक दैट, तो उस तरह के जो चाइनीज कोडिंग होती है वो आपका सब्स्टिट्यूशनल होता है। तो एक एक करके हम लोग आज coding decoding को देखेंगे। पहले अल्फाबेटिकल और नंबर के बारे में डिस्कस करेंगे एंड देन आखिरी में हम सब्स्टिट्यूशनल को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अच्छा, इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा या आपसे पूछना चाहूँगा, क्या आप लोगों को पोजीशन ऑफ लेटर्स मालूम है? पोजीशन ऑफ लेटर्स, क्योंकि coding decoding में पोजीशन ऑफ लेटर्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। पोजीशन ऑफ लेटर्स का मतलब कि आपको पता है कि लेफ्ट से या राइट से ए बी सी डी का पोजीशन क्या है, आई होप आप लोगों को पता होगा, ठीक है। या फिर अगर मैं कहूँ अपोजिट लेटर्स का, क्या ये कॉन्सेप्ट मालूम है? ठीक है, अगर मालूम है तो एक बार कमेंट कर देना मुझे, कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना चैट में, ठीक है। अगर नहीं मालूम होगा तो मैं आपको बता दूंगा, डिस्कस कर लूंगा। अगर मालूम होगा तो फिर कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो दो चीज़ें आपको बहुत इंपॉर्टेंट है अल्फाबेटिकल कोडिंग में, पहला पोजीशन ऑफ लेटर्स, दूसरा होगा अपोजिट लेटर्स, ठीक है। चलिए, निशा ने कमेंट कर दिया जी, नीतू, अभिषेक, निशांत, प्रिंस, ठीक है, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस क्लास में। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है आप लोगों के सामने। जैसे आप देख रहे हो कि आपके सामने क्वेश्चन मैंने रखा है, in a certain code forge is written as this, how is culprit written in that language. अगर फोर्ज का कोड आपको दे रखा है तो आपसे पूछ रहा है कि कल्प्रिट का क्या होगा। जरा फटाफट से चैट में कमेंट करके बताओ। अच्छा, विवेक कह रहे हैं पता है सर, नीतू भी कह रहे हैं यस, डियर जिंदगी कह रहे हैं नहीं पता है, ठीक है। डियर जिंदगी मैं थोड़ा डिस्कस कर लूंगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। जिनको नहीं पता है कोई बात नहीं, मैं डिस्कस कर लूंगा, जिनको पता है उनके लिए तो अच्छी बात है। तो बताइए इसका क्या आंसर है। चलिए, जब तक आप लोग इस क्वेश्चन को बना रहे हैं मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं कि पोजीशन ऑफ लेटर्स क्या होता है। देखिए बच्चे, पोजीशन ऑफ लेटर्स का मतलब जैसे कि आपको पता है जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं, जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं वो कहाँ से कहाँ तक होते हैं, A B C D dot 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 up to X Y Z, ये होता है। तो अगर मैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट की बात करूं तो ए से लेकर जेड तक हमारे लेटर्स होते हैं, जो टोटल क्या होते हैं, छब्बीस होते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि लेफ्ट से किसी पर्टिकुलर पोजीशन में कोई कौन सा लेटर है तो आप कैसे बताओगे? सपोज करो मैंने कहा एल टेन, एल टेन का मतलब क्या होता है, tenth letter from the left end. तो tenth letter from the left end कौन होगा? तो अगर आप इसको काउंट करोगे तो आपको पता लगेगा जे होगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि एल फिफ्टीन पे कौन सा लेटर होगा तो आप काउंट करोगे आपको पता लगेगा ओ होगा। अगर मैं आपसे पूछूं बताओ एल ट्वेंटी थ्री पे कौन सा होगा, अगेन आप काउंट करोगे आप बताओगे डब्ल्यू होगा। लेकिन ये काउंट करने में समय बहुत जाएगा एग्जाम में, तो कोई एक ऐसा ट्रिक हो जिससे कि आप पोजीशन ऑफ लेटर्स को लेफ्ट से निकाल सको, और वो है आपका इजोटी, ठीक है।
बहुत लोगों को मालूम होगा, जिनको नहीं पता है, जैसे डियर जिंदगी को नहीं पता है, ठीक है। चलिए, तो इजोटी का मतलब क्या होता है, एक ऐसा वर्ड है जिससे कि आप पूरे अल्फ़ाबेट के पोजीशंस को याद कर सकते हैं। देखो इजोटी में ई जो होता है वो पांचवें पोजीशन पे होता है, जे आपका टेंथ पर, ओ आपका पंद्रह पर, टी आपका ट्वेंटी पर और वाई आपका ट्वेंटी फाइव पर, ठीक है। मतलब पूरे अल्फ़ाबेट को हमने पांच लेटर्स में तोड़ दिया, ठीक है। उसके बाद अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ एल ट्वेल्व पे कौन सा लेटर होगा, तो twelfth letter from the left end, तो आपको पता है कि दस पे कौन है इजोटी में, जे है ना, यानी कि दो और जोड़ दोगे तो बारह हो जाएगा, यानी कि जे के एल, तो एल ट्वेल्व पे कौन होगा, एल होगा। अगर मैं आपसे पूछूं बताओ एल एटीन पे कौन सा लेटर होगा, तो एल एटीन का मतलब क्या होगा, eighteenth letter from the left end, ठीक है। तो आपको पता है कि टी जो है वो बीस पे होता है, तो बीस में दो घटाओगे तो अट्ठारह हो जाएगा, तो टी से दो पहले जाओगे तो क्या होगा आपका, आर एस टी आर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ों को आप एनालाइज करेंगे, ठीक है। अच्छा, सभी का आंसर आ गया होगा, बताइए आंसर आया किसी का इस क्वेश्चन का? जब तक मैं आपको बेसिक समझा रहा था किसी का आंसर आया? देखिए थोड़ा आप लोग प्रॉम्प्ट रहेंगे, ठीक है, जब भी मैं क्वेश्चन दूं, ठीक है, तो आप फटाफट से आंसर बताइए क्या होगा इसका, क्योंकि अगर आप आंसर नहीं देंगे तो मैं फटाफट फिर आपको जवाब बताऊंगा क्या होगा। देखिए फोर्ज का आपको कोड मालूम है, यहाँ पर दे रखा है, आपसे पूछा कल्प्रिट का क्या होगा, विवेक कह रहे हैं सी, ठीक है, नीतू कह रहे हैं सी, वेरी गुड, बाकी स्टूडेंट्स भी कमेंट करो। देखो सबसे पहले क्या है, यहाँ पे फोर्ज दिया हुआ है आपको, ठीक है, फोर्ज का कोड आपको है एफ पी जी जे आई, यही है। अब आप देख रहे हो कि ये एफ से एफ क्या हो रहा है, यहाँ पे प्लस जीरो हो रहा है, ओ से पी क्या हो रहा है आपका plus one, R S T plus two, G से जे क्या हो रहा है प्लस थ्री हो रहा है, और ई से आई क्या हो रहा है प्लस फोर हो रहा है। यानी कि यहाँ पर जो क्वेश्चन में लॉजिक लग रहा है वो क्या लग रहा है, plus zero plus one plus two and so on. आप मेरी बात समझ रहे हैं, zero one two and so on. तो अब आपसे पूछा है कि कल्प्रिट का क्या होगा, तो लगाओ जरा कल्प्रिट का क्या होगा, ठीक है। तो कल्प्रिट में भी आपको यही करना है कि zero one two three four five six, तो जीरो करा तो सी हो गया, यू करा तो यू का वी हो जाएगा, एल में दो ऐड करोगे तो फोर्टीन पे कौन होता है, एन होता है, ठीक है, सोलह तीन उन्नीस एस हो जाएगा, अठारह चार बाईस वी हो जाएगा, नौ पाँच चौदह एन हो जाएगा, और बीस छः छब्बीस जेड हो जाएगा। यही तो आपका आंसर है। तो so correct answer will be C, C आपका सही आंसर होगा। देखो बच्चे, पोजीशन ऑफ लेटर्स अगर आपको ध्यान में है, अगर आपके अंदर है पोजीशन ऑफ लेटर्स, तो बहुत आसानी से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो, ठीक है। तो पहले का आंसर सी हो जाएगा। अगला सवाल पे देखते हैं, इसका बताएंगे।
क्वेश्चन में दे रखा है कि if in a code altered is written as this, अगर अल्टर्ड का कोड आपको पता है then in the same code related would be written as, तो आपको बताना है कि रिलेटेड का क्या होगा। जरा फटाफट से चैट में कमेंट करके बताओ क्या आंसर होगा। मैं थर्टी सेकंड्स आपको दूंगा, थर्टी सेकंड्स में आप फटाफट बताइए क्या आंसर होगा। देखिए ये जो क्लास है आपके लिए फुल्ली डेडिकेटेड है SSC CGL 2019 के लिए, ठीक है। जो भी एस्पिरेंट SSC CGL का एग्जाम देने वाला है, और विवेक कह रहे हैं ए होगा, ओके ठीक है। सबसे पहले जवाब दिया विवेक ने, कह रहे हैं ए है, ठीक है, वेरी गुड। देखिए तो मैं कह रहा था कि जो भी बहुत अच्छे से तैयारी कर रहा है उनके लिए सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है, बिकॉज मैं हर टाइप के क्वेश्चन आपके सामने लेकर आया हुआ हूँ यहाँ पे, ठीक है। बाकी और स्टूडेंट्स बताइए फटाफट क्या होगा। नीतू पे कह रहे हैं ए होगा, ठीक है। चलिए तो स्टूडेंट्स के आंसर्स आने शुरू हो गए हैं। देखिए यहाँ पर आप देख रहे हो सबसे पहले क्या दिख रहा है कि अल्टर्ड का कोड आपको दे रखा है ये। तो देखिए सबसे पहले आप देख रहे हो कि जो पहला है ए, ये पहले का पहला क्या है, ऑपोजिट है ना, क्योंकि ए का ऑपोजिट क्या होता है, जेड होता है। फिर आप देख रहे हो कि यहाँ पर एल दिया हुआ है, तो एल का ऑपोजिट क्या होता है जरा बताएंगे, ओ होता है ना। टी का ऑपोजिट क्या होता है, जी होता है। ई का ऑपोजिट क्या होता है, वी होता है। यानी कि यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट लग रहा है वो लग रहा है ऑपोजिट लेटर्स का, समझ आ रहा है। यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट लग रहा है वो लग रहा है अपोजिट लेटर्स का। तो अभी अपोजिट लेटर्स लग रहा है, तो अब आप बताओ रिलेटेड का क्या होगा। तो आर का क्या हो जाता है, इंडियन RAILWAYS आई हो जाएगा, ई का क्या हो जाएगा वी, एल का हो जाएगा ओ, जेड, डी, बी हो जाएगा ना, बोलिए। और डी का क्या हो जाएगा, डी का डब्ल्यू हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया। तो ए विल बी द, नहीं पवित्रा कह रहे हैं बी होगा, पवित्रा बी नहीं होगा, ए होगा इसका आंसर। अब देखो ना यहाँ पे I V O Z G V W, option number A will be the right answer, A आपका सही जवाब होगा। क्लियर है। और यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट लग रहा है वो लग रहा है अपोजिट लेटर्स का। Got it sir? Opposite concept समझाना, डियर जिंदगी कह रहा है अपोजिट कॉन्सेप्ट। देखो डियर, देखो यहाँ पे अपोजिट का मतलब क्या होता है। अपोजिट का मतलब होता है यार पहले से पोजीशन पे ए है, अगर स्टार्टिंग से पहले पोजीशन पे ए है तो आखिरी से पहले पोजीशन पे कौन है, जेड है ना। इसका मतलब ए किसका अपोजिट हो जाएगा, जेड का।
स्टार्टिंग से दूसरे पोजीशन पे कौन है, बी है, तो एंड से दूसरे पोजीशन पे कौन है, वाई है, यानी कि बी का ऑपोजिट कौन हो जाएगा, वाई हो जाएगा, एंड सो ऑन। तो इस तरह से आप चीज़ों को कॉन्सेप्ट से समझोगे, ठीक है। अब आप बोलोगे सर कैसे पता करें, जल्दी से हम कैसे निकालेंगे। देखो दो तरीके हैं, या तो आप वर्ड्स बना के याद कर लो, या तो आप वर्ड्स बना के याद कर लो। कहने का मतलब कि ए का ऑपोजिट क्या होता है, जेड, तो आपने एक वर्ड बना लिया आज़ाद, ठीक है। बी का ऑपोजिट क्या होता है, वाई, तो आपने वर्ड बनाया बॉय, ठीक है। उसी तरह से सी का ऑपोजिट क्या हो जाएगा, एक्स, तो आपने वर्ड बनाया क्रैक्स। तो आपको पता भी होगा ये सारी चीज़ें, जिनको नहीं पता है मैं उनको बता दूं कि आप वर्ड्स बना के याद कर सकते हो। अभी कुछ स्टूडेंट बोलेंगे कि सर नहीं मुझे वर्ड याद नहीं होते हैं, मुझे और कोई तरीका बताओ, कोई ऐसा शॉर्ट ट्रिक बताओ जिससे कि मैं चुटकी में जो है अपोजिट निकाल सकूँ। तो चलिए वही मैं आपको बताता हूँ। अगर मान लो आपसे पूछे कि सी का अपोजिट क्या होगा, सपोज करो आपसे पूछे कि सी का अपोजिट क्या होगा, तो आपको दिख रहा है कि सी का पोजीशन क्या होता है, थ्री होता है। तो जो भी जिसका आपको निकालना है उसके पोजीशन को 27 से माइनस कर दो। तो अगर तीन को 27 से माइनस करोगे कितना हो जाएगा, 24 होगा ना, और 24 पे कौन होता है आपका, बोलो, एक्स होता है, यानी कि सी का अपोजिट कौन हो जाएगा, एक्स होगा। अगर आपसे आपसे पूछ रहा है कि बताओ आई का अपोजिट क्या होगा, तो आई का पोजीशन लेफ्ट से क्या होता है, नाइन, इसको 27 से माइनस कर दो, 27 से माइनस करोगे कितना हो जाएगा, 18, और 18 पे कौन होता है आपका, आर होता है, यानी कि आई का अपोजिट क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। तो जब भी आपको अपोजिट लेटर्स निकालना हो, या तो आप वर्ड्स में याद कर लीजिए, या फिर आप जो भी पोजीशन का निकालना है उसको 27 से माइनस कर दो, एक 26 में से एक बढ़ा करके आप माइनस कर देंगे, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगला सवाल लेते हैं यहाँ पे। अगेन फटाफट से स्टूडेंट्स चैट में कमेंट करके बताएंगे क्या आंसर होगा। थोड़ा सा आप लोग फास्ट बताएंगे, क्योंकि जितनी जल्दी आप फास्ट करोगे उतना मैक्सिमम क्वेश्चंस हम कर पाएंगे यहाँ पे। अंशु कह रहे ए होगा, ओके, और बाकी स्टूडेंट्स भी कमेंट करो। देखिए मैंने यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं वो इस तरह से ऑर्गेनाइज किया हुआ है जिससे कि आपका जो प्रिपरेशन है CGL के लिए वो बहुत अच्छे से हो पाएगा, क्योंकि आपको पता है कि coding decoding से दो सवाल तो आपको देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में, तो वो दो सवाल कैसे होंगे, किस टाइप के होंगे, वो सारे टाइप्स मैंने आपके सामने यहाँ पर आ, लेकर, क्या कह रहे हैं, नीतू भी कह रहे होगा, ठीक है, नीतू का भी ए आ रहा है, ठीक है, वेरी गुड। तो सारे टाइप्स के मैंने क्वेश्चन यहाँ पर लाया है, तो आप इसको प्रैक्टिस करेंगे अच्छे से।
कमेंट करेंगे स्टूडेंट्स फटाफट, अभी भी सारे स्टूडेंट्स कमेंट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ओके, विवेक कह रहे हैं ए होगा, पवन कह रहे हैं SSC CHSL के वीडियोस कब आएंगे? वो भी आएंगे पवन। देखिए बेसिकली पवन क्या होता है ना, देखो SSC cgl और CHSL कोई अलग exams नहीं है, दोनों का पैटर्न सेम है, दोनों में सेम तरह तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। तो जब तरीका सेम है और टाइप सेम है तो अगर आप CGL की तैयारी कर रहे हो तो आप CHSL की भी तैयारी कर रहे हो। मतलब ये जितने भी क्वेश्चंस मैं कराऊंगा ये सारे CHSL के लिए भी उतने इंपॉर्टेंट है जितने CGL के लिए हैं, समझ रहे हो। तो CHSL के लिए अलग से reasoning नहीं होगी, यही reasoning होगा, ठीक है। देखो अभी इस सवाल में क्या है, बेसिकली मंकी का कोड आपसे दिया हुआ है, तो देखो यहाँ पे लगाओ मंकी, ठीक है। तो देखो मंकी का दे रखा है आपको X D J M N L, यही दे रखा है ना। अब आप देखो कि यहाँ पर देखो तरीका क्या है, ठीक है, ट्रिक क्या है। तो देखो जो भी लेटर आपको दिया हुआ है उसके सबसे नज़दीक आपको देखना है। जैसे कि मान लो यहाँ पर एम दिया है तो एम के सबसे नज़दीक लेटर कौन है, तो आप अगर देखोगे यहाँ पे तो एम के सबसे नज़दीक तो एन भी है और एल भी है, लेकिन ये पहला है तो डेफिनेटली कुछ कंपेटेबिलिटी जो होगा वो आखिरी से होगा। इसका मतलब पहले का जो है आखिरी में क्या हो रहा है, आप देख रहे हो माइनस वन हो रहा है। उसी तरह से अगर आप आखिरी को लेते हो तो वाई में माइनस वन करोगे तो क्या हो जाएगा आपका, एक्स होगा। यानी कि अब ये लॉजिक समझ में आ गया कि पहले का आखिरी हो रहा है, ठीक है, दूसरे का सेकंड लास्ट होगा, थर्ड का थर्ड लास्ट होगा, इस तरह से। यानी कि ओ में माइनस वन करोगे तो आपका क्या होगा, एन होगा, एन में माइनस वन करा तो एम होगा, के का माइनस वन जे होगा और ई का माइनस वन डी होगा। यानी कि यहां से यहां तक आपका क्या लग रहा है, माइनस वन लग रहा है, और वो भी किस ऑर्डर में, रिवर्स ऑर्डर में। समझ रहे हो, यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट लग रहा है वो लग रहा है रिवर्स ऑर्डर का, ठीक है। तो अब उसी तरह से रिवर्स में क्या हो रहा है, माइनस वन हो रहा है, तो अब निकालो टाइगर का, तो टाइगर में भी क्या करोगे आप, सभी माइनस वन करोगे। यहाँ पे आर में माइनस वन करा तो क्या हो जाएगा, क्यू, ई का हो जाएगा डी, जी का हो जाएगा एफ, आई का हो जाएगा एच एंड टी का हो जाएगा एस, यानी Q D F H S. So Q D F H S will be the right answer. तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। समझ आ रहा है, बताएंगे। ये आप लोगों ने क्या उल्टा कर दिया आप लोगों ने, मतलब सी जो कह रहे हैं, पवन कह रहे हैं सी, पवन सी नहीं होगा, इसका ए होगा, ठीक है। दीपिका भी कह रहे हैं ए होगा, वेरी गुड, ठीक है, समझ आ गया। तो मतलब कि जो कोडिंग था वो आपका रिवर्स में था और माइनस वन हो रहा था, ठीक है। चलिए अगला सवाल लेते हैं, इसका बताएंगे क्या होगा। अब देखिए इस सवाल में आपको दे रखा है कि कंप्यूटर का कोड आपको मालूम है और आपसे पूछ रहा है कि मेडिसिन का क्या होगा, बताइए।
पवन कह रहे हैं sir verbal reasoning general intelligence के बुक्स बताइए। देखिए पवन, एक्चुअली बुक्स में तो बहुत सारे बुक्स हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। अगर आप SSC के CHSL को दे रहे हो, टारगेट कर रहे हो, या CGL को कर रहे हो टारगेट, तो उसके लिए जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस होते हैं, जो बुक आती है पीवाईक्यू, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कोई भी पब्लिकेशन का जो प्रीवियस ईयर का बुक है ना, उसको ले लो और उसको प्रैक्टिस करो। मेरी बात समझ रहे हैं आप? कोई भी प्रीवियस ईयर का बुक है आपके पास जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आपको दिए हों प्रैक्टिस के लिए, उसको आप खरीद लेना, ठीक है। किशन कह रहे हैं सर आपने बोला था ब्लड रिलेशन कराएंगे। किशन देखो एक्चुअली क्या होता है ना कि कुछ शेड्यूल फिक्स होती है। मैं मैं बिल्कुल ब्लड रिलेशन बिल्कुल कराऊंगा, ठीक है, टेंशन मतलब सारा कुछ होगा, लेकिन ये जो दो तीन क्लासेस है ना आपकी शेड्यूल्ड है ऑलरेडी। किशन मेरी बात को समझिए, कुछ दो तीन अभी दिन जो है ना आपके वो ऑलरेडी शेड्यूल्ड है, तो जो शेड्यूल्ड है उसको मैं छेड़ नहीं सकता हूँ। उसके बाद जो क्लासेस होंगे ना, मतलब दो तीन दिनों के बाद आपकी वो आएगी ब्लड रिलेशन के, ठीक है। तो थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे, बिल्कुल मैं लेकर आऊँगा ब्लड रिलेशन और सारे टॉपिक लेकर आऊँगा, ठीक है। लेकिन आपने कहा है तो मुझे ध्यान में है, मैं बिल्कुल ब्लड रिलेशन लेकर आऊँगा, लेकिन अभी दो तीन दिन आपका जो है वो शेड्यूल्ड है, फिक्स है वो, तो उसको मैं थोड़ा छेड़ नहीं सकता अभी, ठीक है, उसको हम लोग अल्टर नहीं कर सकते। चलिए तो इस सवाल पे देखते हैं। कंप्यूटर का आपको दे रखा है, तो देखो सबसे पहले तो लॉजिक देखो, यहाँ पे क्या लॉजिक है, तो देख लो पहले का आखिरी हो गया। देखो मैं यहाँ पे थोड़ा आपको बता देता हूँ, कंप्यूटर, ठीक है, कंप्यूटर का क्या है देखो, R F U V Q N P C, यही है ना। अभी देखो आप देख रहे हो कि पहला जो सी है वो आखिरी में सी हो गया है, और जो आखिरी में आर है वो पहले में आर हो चुका है, हो चुका है ना, ठीक है। अब पहले का आखिरी हो गया, आखिरी का पहला हो गया, तो ये आपका एज इट इज हो गया। अब बीच वाले को देखो तो बीच वाले में ये जो सेकंड है ये पी पे क्या बना रहा है, प्लस वन बना रहा है। ये जो थर्ड वाला है ये आपका एन पे प्लस वन बना रहा है, ठीक है। पी से क्यू प्लस वन, यू से वी प्लस वन, टी से यू प्लस वन और ई से एफ प्लस वन। मतलब आप क्या देख रहे हैं कि पहला आखिरी हो गया, आखिरी पहला हो गया, और जो बीच में है, ठीक है, जो बीच में है उसका क्या है, रिवर्स हो रहा है। अब देख रहे हो यहाँ पे, तो उसी तरह से आप क्या करोगे, मेडिसिन का लगाओगे, तो लगाओ।
मेडिसिन का क्या हो जाएगा? तो लॉजिक तो वही लगाना है कि आखिरी जो है वो पहला हो गया और जो पहला है वो आखिरी हो गया, बाकी जो बीच में है वो रिवर्स पे क्या हो रहे हैं, प्लस वन हो रहे हैं। तो करो, एन में प्लस वन करा तो ओ, आई में करा तो जे, सी का हो जाएगा डी, आई का हो जाएगा जे, डी का ई और ई का एफ, यानी कि ये आपका सही आंसर होगा। So option number I think A जो है आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। E O J D J E F M, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। Got it. चलिए अगला सवाल लेते हैं, इसका बताएंगे। देखिए मैं फिर से बता रहा हूँ कि ये जो क्लास है, ये जो सेशन है, ये उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो SSC, CGL और CHSL की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। आज की जो क्लास है वो है coding decoding. मैंने coding decoding के सारे टाइप्स यहाँ पर प्रेजेंट किए हैं आपके सामने। I hope आप सभी क्वेश्चंस कर पाएंगे अच्छे से, ठीक है। जल्दी से बताएंगे इसका क्या आंसर होगा। पवन पूछ रहे हैं सर आपका टेलीग्राम चैनल है क्या? नहीं, मेरा टेलीग्राम चैनल नहीं है, बट हाँ प्रतियोगिता मंत्रा का टेलीग्राम चैनल है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे आप प्रतियोगिता मंत्रा सर्च करेंगे, वहां पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। किशन कह रहे हैं ओके सर ब्लड रिलेशन कराना जल्दी। बिल्कुल किशन, मैं ब्लड रिलेशन बहुत जल्द कराऊंगा, ठीक है। गुरदीप कह रहे हैं प्लीज सर बताइए। क्या बताऊं गुरदीप, क्या क्वेश्चन है आपका? आपने कुछ पूछा है क्या पहले? गुरदीप सवाल पूछिए अपना, आप क्या पूछने वाले हो? क्योंकि गुरदीप आपके तो क्वेश्चंस मिले नहीं मुझे। चलिए ऑप्शंस आने शुरू। गणेश कह रहे हैं ए होगा एंड अंशु कह रहे हैं डी होगा। अच्छा, पूजा कह रहे हैं सर शुभम सर की क्लास क्यों नहीं आ रही है, प्लीज़ बताइए। पूजा देखिए शुभम सर की क्लास क्यों नहीं आ रही है, अब तो ये टीम बताएगी आपको, ठीक है। वैसे मैं आपकी जो क्वेरी है ना इसको मैं एस्केलेट कर दूंगा ऊपर, ठीक है। तो एक्चुअली राइट नाउ मैं नहीं बता सकता है कि उनकी क्लास क्यों नहीं आ रही है। पूजा आप मेरी बात समझ रहे हैं, ठीक है ना। कुछ इश्यूज रहा होगा टीम के साथ तो मैं ऊपर एस्केलेट कर दूंगा, वो आपको गाइड करेंगे। गणेश कह रहे हैं no sir that previous one, okay previous one का था, ठीक है। चलिए तो इसका देखिए क्या आंसर होगा। अभी आप देख रहे हो टीचर का दे रखा है कोड, लगाओ यहाँ पे टीचर का क्या कोड मालूम है आपको? देखो V G C E J G T, यही आपको दिया हुआ है। अब देखो तरीका क्या है, आप बोलोगे सर कोई ट्रिक बताओ ना, आप तो जो है क्वेश्चन बनाते जा रहे हो बनाते जा रहे हो, कोई ट्रिक ही नहीं बता रहे हो। तो देखो ट्रिक क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। आपको क्या देखना है सबसे पहले इसमें कि कोई अपोजिट लेटर्स तो नहीं है। कोई भी coding decoding का अगर क्वेश्चन आपके सामने आता है तो आप सबसे पहले आप ये देखो कि उसमें कहीं अपोजिट लेटर्स तो नहीं है। अगर अपोजिट लेटर्स उसमें नहीं है तब आप पोजीशन पे जाओगे, ठीक है। तो आप देख रहे हो यहाँ पे अपोजिट लेटर्स तो है लेकिन कुछ ऑर्डर नहीं बैठ रहा है, ठीक है। अब आप पोजीशन को देखो तो टी के सबसे नज़दीक कौन है, तो आप देख रहे हो टी यू वी, यहाँ पे प्लस टू हो रहा है ना, ठीक है। अगर आप ई से देखो तो ई एफ जी, यहाँ से यहाँ ये भी क्या हो रहा है, प्लस टू हो रहा है। फिर देख लो आप ए बी सी, ये भी प्लस टू हो रहा है। अरे ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो यहाँ से यहाँ तक आप देख रहे हो यहाँ पे प्लस टू लग रहा है, तो ये जो सवाल है इसमें आपका प्लस टू हो रहा है। तो उसी तरह से आप बताइए डुलर्ड का क्या होगा। तो देखिए एग्जाम में आप कैसे करोगे वो मैं आपको सिखाता हूँ। डी का पोजीशन क्या होता है, चार, चार में दो जोड़ा छः, छः पे कौन होता है आपका, एफ होता है। यू में दो जोड़ोगे तो यू का इक्कीस, इक्कीस दो तेईस, तेईस पे कौन होता है, डब्लू। एल बारह दो चौदह, चौदह पे होता है एन, फिर आपका एन, फिर A B C R S T D E F. तो ये आपका सही आंसर होगा। So F W N N C T F, C T F होगा, बोलो F W N N C T F, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो होगा वही आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस सवाल में जो लॉजिक लग रहा था वो ये लग रहा था कि हर एक लेटर अपने आप में प्लस टू हो रहा था। अगला सवाल लेते हैं, इसका बताएंगे। विक्ट्री का कोड अगर ये है तो आपसे पूछा सक्सेस का क्या होगा, बताइए बताइए क्या होगा। बी, पवित्रा कह रहे हैं बी होगा। अच्छा देखो विक्ट्री का अगर आपको कोड दे रखा है, ठीक है, तो देखो सबसे पहले आप क्या करो, वी से वाई, आप देख रहे हो यहाँ पे 22 और 25 कहीं ना कहीं प्लस थ्री हो रहा है, हो रहा है ना, और आई से एल क्या हो रहा है प्लस थ्री, मतलब यहाँ से यहाँ पर जो कोड लग रहा है वो लग रहा है प्लस थ्री का, लग रहा है ना, बोलेंगे, ठीक है। यानी कि ये जो लेटर आपको दिया हुआ है इसमें जो कोड है वो प्लस थ्री हो रहा है, यानी कि यहाँ भी क्या करोगे आप, प्लस थ्री करोगे। तो देखो 19, 21, 3, 3, 5 एंड अगेन 19 और ये 19, ठीक है। अब देखो 19 प्लस थ्री करा 22 पे क्या होता है, वी होता है, 23 पे डब्ल्यू होता है, 3 3 नहीं 21 प्लस थ्री करोगे तो क्या 24, 24 पे क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप एक्स कर लो इसको, यहाँ पर हो जाएगा एक्स, ठीक है। इसके बाद 6 पे एफ होगा, ये भी आपका एफ हो जाएगा, देन 5 3 8 एच होगा, then 22 so V and 22 so V, तो V X F F H V V, V X F F H V V, option number B जो होगा आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। यानी कि हर एक लेटर में क्या हो रहा है यहाँ पे प्लस थ्री अप्लाई हो रहा है, ठीक है। चलिए अगला सवाल लेते हैं, इसका बताऊं। अगर हीटर का कोड दे रखा है तो आपसे पूछ रहा है कूलर का क्या होगा।
बी कूलर, अच्छा बी आएगा। देखो यहाँ पर हीटर का आपको दे रखा है, ठीक है, तो क्या लॉजिक है देखो, के बी डी क्यू एच ओ, यही है ना। देखो यहाँ पर क्या लॉजिक लगा होगा, अब देखो यहाँ पे एच है और एच का पोर्शन क्या होता है, एट होता है, और के का पोर्शन क्या होता है बताओ, के का पोर्शन इलेवन होता है। तो यहाँ से यहाँ क्या हो रहा है, प्लस थ्री हो रहा है बोलेंगे। उसी तरह से यहाँ पे क्या हो रहा है आपका, minus three, again plus three and minus three, plus three and minus three, यही लॉजिक है। यानी कि अगर यहाँ पर ये लॉजिक है तो आप बताओ कूलर का क्या होगा, लगा लो आप कूलर का, ठीक है। यहाँ पे ऑल्टरनेट होगा, प्लस थ्री होगा, माइनस थ्री होगा एंड सो ऑन। तो सी में प्लस थ्री करा तो सिक्स यानी कि एफ हो गया, पंद्रह में तीन घटाओगे तो बारह, बारह का मतलब क्या हो जाएगा आपका एल, अगेन प्लस थ्री करोगे तो अट्ठारह, अट्ठारह पे आर हो जाएगा, अगेन एल पे क्या हो जाएगा, माइनस करोगे तो बारह नौ हो जाएगा तो आई हो गया, फिर ई में प्लस थ्री करा तो एच हो गया, और इसमें क्या करोगे तीन घटाओगे तो ओ हो जाएगा। So F L R I H O, तो F L R I H O मतलब B is the correct answer. समझ आया? इस सवाल में जो लॉजिक है वो यही है कि plus three minus three and plus three minus three alternately चल रहा है आपका, ठीक है। तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल लेते हैं। 99% बच्चे जो है इसमें फंस जाते हैं इस सवाल में, बताइए क्या होगा। पवित्रा कह रहे हैं सर फिफ्टी फोर हंड्रेड हो रहा है। पवित्रा देखिए उसमें क्या थोड़े क्रेडिट्स आप लगा लेना, ठीक है। अगर आप थोड़े क्रेडिट्स लगाते हो ना जो आपके पास है तो वो और कम हो जाएगा आपका। अंशु कह रहे हैं कोई नया बैच शुरू हुआ है क्या सर? अंशु देखिए नया बैच तो हर महीने स्टार्ट होते रहते हैं, ठीक है। अगले महीने से फिर से नया बैच स्टार्ट होगा।
अगर आपके सामने यहाँ दिया हुआ है कि मद्रास का कोड पता है आपको, तो आपसे पूछ रहा है कि अरकोन, ये अरकोनम का क्या होगा। हाँ बताओ। जिसका भी आ जाएगा जरूर कमेंट करके बताना। ए, अंशु कह रहे हैं ए होगा। ठीक है, बाकी कोई और बताओ। देखिए यहाँ पे आप देख रहे हो सॉरी कि मद्रास का कोड आपको दे रखा है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करो, मद्रास लिखो। देखो यहाँ पर आपको देखने से मालूम पड़ रहा है कि मद्रास का कोड में ये जो A R S A R S है, मतलब ये जो ऑल्टरनेट आपका सेकंड, फोर्थ और सिक्स्थ पे है, वही आपका क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है ना। अगर आप कोडिंग को ध्यान से देखो तो यहाँ पर मद्रास का जो ऑल्टरनेट लेटर्स है ए आर एस, वो डबल हो रहा है ना। यहाँ पे डबल कैसे हो रहा है? अगर आप मद्रास को भी डबल करोगे तो ये डबल हो जाएगा, अगर आप ऑल्टरनेट लोगे तो, ठीक है। तो अगर मद्रास को आप दो बार लिखोगे ट्वाइस, तो ये क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर ऑल्टरनेट लो ए आर एस, फिर ऑल्टरनेट हो जाएगा ए आर एस, यानी कि यहाँ पर जो कोड बनेगा वो क्या बनेगा, A R S A R S बनेगा। यही तो आपको दिया हुआ है। तो उसी तरह से आपको बोल रहा है अरकोनम का क्या होगा, तो लिखो इसको भी दो बार, ठीक है, अरकोनम एंड अरकोनम।
अब चूंकि आपने इसको भी दो बार दो बार लिख लिया तो अब इसका ऑल्टरनेट ले लो, R O A A K N M, यानी कि इसका क्या हो जाएगा R O A A K N M, यही होगा ना, बोलो। अब ये हो जाएगा तो ये कहाँ पर है, आपका ऑप्शन नंबर वन है, तो आपका option number A will be the right answer, A आपका सही आंसर हो। समझ आया? बताओ, क्लियर है कि अगर मद्रास का कोड आपको दिया हुआ था, आपको अरकोनम का पूछ रहा था, तो हमने क्या किया, मद्रास को डबल कर दिया, मतलब दो बार लिख लिया। जब मद्रास को आप दो बार लिखोगे तो वो आपका ऑल्टरनेट में A R S A R S हो जाएगा। तो उसी तरह से अरकोनम को दो बार लिखोगे, उसका ऑल्टरनेट लोगे तो वो भी आपका हो जाएगा। ठीक है, तो आई होप आपको ये भी टाइप समझ में आ गया होगा। इस तरह के क्वेश्चंस भी एग्जाम में आए हुए हैं, तो प्रैक्टिस कर लेना आप। ठीक है, अगला सवाल लेते हैं, इसका बताएंगे। If table is coded as this, how is juice coded? Chat में कमेंट करके बताओ फटाफट क्या आंसर होगा। ई, अंशु कह रहे हैं ई होगा। अच्छा, बाकी स्टूडेंट्स भी कमेंट करो।
बी, पवित्रा कह रहे हैं बी होगा। चलो देखो यहाँ पर क्या लॉजिक है। अब आप देख रहे हो यहाँ पे अपोजिट लेटर्स लग रहा है, नहीं लग रहा है क्या? अगर आप इसको देखोगे ध्यान से तो यहाँ पर क्या कॉन्सेप्ट लग रहा है, अपोजिट का लग रहा है, ठीक है। हर एक लेटर आपस में अपोजिट हो रहे हैं, तो उसी तरह से जूस का भी क्या होगा, अपोजिट होगा, ठीक है। अब देखो जे का क्या हो जाएगा क्यू, यू का क्या हो जाएगा बोलो एफ, आई का आर, सी का एक्स, ई का वी, तो Q F R X V, Q F R X V, option number B जो है आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट लग रहा है वो लग रहा है अपोजिट का, ठीक है। चलिए अगला सवाल लेते हैं। ये तो कर ही लोगे आप सवाल, ये भी कर लोगे, इसका बताएंगे क्या होगा, ठीक है। देखो मैंने आपसे क्या कहा था स्टार्टिंग में, मैं हर टाइप के क्वेश्चन आपको यहाँ पे करा दूंगा जिस जो कि आपके CGL में बनते हैं। गुरदीप कह रहे हैं I have applied for the SSC CGL 2019 by mistake I marked yes for statistical officer, I don't possess educational qualification, what should I do now. देखिए गुरदीप एक्चुअली क्या है ना, ये आपको रिगार्डिंग है ना, इसके रिगार्डिंग आपको थोड़ा कोई एक्सपर्ट से बात करनी पड़ेगी, बेटर होगा, क्योंकि मुझे जहाँ तक मालूम है कि अगर आप उसके एग्जाम में नहीं बैठोगे स्टैटिस्टिकल में तो वो एवेल्युएट नहीं होगा, ठीक है। But I am not sure, जैसे कि आपने नॉर्मल के साथ साथ अपने स्टैटिस्टिकल को भी मार्क कर दिया है, ठीक है। अगर आप वो एग्जाम नहीं दोगे या बैठ जाओगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप उसमें क्या होगे, डिस्क्वालीफाई होगे, उसमें नहीं होगे। लेकिन जो आपका CGL का अदर पोस्ट वाला है उसमें आप क्वालिफाई हो जाओगे। लेकिन बेटर ये होगा कि आप एक बार किसी एक्सपर्ट से पूछ लो, या फिर आप जो रीजनल जो ऑफिसेज है ना SSC के, उसमें आप बात कर लो, सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो the best of my knowledge तो मुझे ये मालूम है, लेकिन बेटर ये होगा कि आप एक बात कर लो रीजनल ऑफिस में SSC के, ठीक है। चलिए इस सवाल को देखेंगे, बताइए इसका क्या आंसर होगा। पवित्रा कह रहे हैं सर बता दो। चलो ठीक है, अरे ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप देख रहे हो ना यहाँ पे, देखो जो आपको ये दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, ये मशीन दिया हुआ है। अभी इनकी पोजीशंस को आप लिखो, तो आप क्या लिखोगे, एम का पोजीशन क्या होता है तेरह, ए का one three, then eight nine fourteen and five, यही होता है ना। यानी कि सभी के पोजीशंस को आपने लिख लिया। उसके बाद क्या करो, इंडिविजुअल आप छः ऐड करो, यही तो आपको दिया हुआ है। अगर आप पोजीशन को लिखते हो उसमें छः ऐड करते हो तो वही आपका कोड है। तो उसी तरह से डेंजर का भी कर लो। तो डेंजर में क्या करोगे आप, डी का पोर्शन क्या होता है चार, वन, फोर्टीन, सेवन, फाइव, एटीन। अगर आप इसमें क्या करोगे प्लस सिक्स करोगे, तो जब प्लस सिक्स करोगे तो ये कितना बन जाएगा, छः चार दस, six plus one seven, twenty, seven six thirteen, eleven and ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा। तो यही तो आपका आंसर है। तो ये वाला कहाँ पर है, आप देख रहे हो टेन जो है सिर्फ और सिर्फ ए में है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। समझ आया? तो नितिन ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, इसका जो आंसर होगा वो ए हो जाएगा। Got it. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका बताएंगे क्या होगा। If master is coded as this then powder will be coded as. अगर मास्टर का कोड दे रखा है तो आपसे पूछ रहा है कि पाउडर का क्या होगा, बताओ। हुआ किसी से आंसर आया किसी का?
देखो पवित्रा कह रहे हैं सी होगा। ओके, देखो यहाँ पर क्या है, बेसिकली लॉजिक लगाओ। अगर आपको मास्टर का दे रखा है, जैसे देखो मास्टर क्या दे रखा है, four one one two five nine, यही है ना, ठीक है। अभी आप देख रहे हो कि ये कैसे बना होगा, तो आप देख रहे हो एम का पोजीशन क्या होता है थर्टीन, थर्टीन को दोनों को ऐड करोगे, सिंगल में कन्वर्ट करोगे, कितना हो जाएगा फोर। ए का पोजीशन वन होता है तो वन हो गया। एस का पोजीशन क्या होता है नाइनटीन, तो नाइनटीन का वन प्लस नाइन करोगे कितना हो जाएगा, अल्टीमेटली वन होगा, सिंगल डिजिट। टी का पोजीशन क्या होता है ट्वेंटी, ट्वेंटी में भी दोनों को ऐड करोगे या सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करोगे तो क्या होगा, टू होगा, ठीक है। तो अब देखो, अब ई का पोजीशन क्या होता है फाइव, तो फाइव का क्या हो जाएगा फाइव होगा। आर का पोजीशन क्या होता है अट्ठारह, तो अट्ठारह में वन प्लस एट करोगे कितना हो जाएगा नाइन होगा। यानी कि पोजीशन ऑफ लेटर्स को लिखेंगे और उसको फिर सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करेंगे। उसी तरह से आपसे पूछ रहा है कि पाउडर का क्या होगा, पाउडर का, ठीक है, तो बताओ पाउडर क्या होगा। तो पी का पोजीशन क्या होता है सोलह, सभी को लिख लो आप सबसे पहले, तो सोलह, पंद्रह, twenty three, four, five and eighteen. Single में कन्वर्ट करो, six plus one seven, five plus one six, five, four, five and nine, तो seven six five four nine, seven six five four five nine, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। So C will be the right answer. Clear हुआ? अंशुल सर मुझे प्लस कोर्स लेना है, कैसे लूँ? अंशुल आपको Unacademy की ऐप खोलनी होगी, उसके लिए Unacademy की लर्नर्स ऐप इंस्टॉल कीजिए, उसमें गेट सब्सक्रिप्शन करेंगे, ठीक है। और यहाँ बॉटम में आप देख रहे हो डिस्काउंट कोड दिया हुआ है प्रतियोगिता मंत्रा, इसको आप लगाएंगे बिना स्पेस के, तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा और आप Unacademy के प्लस कोर्सेज भी ले सकते होगे, ठीक है। चलिए तो कुछ क्वेश्चंस और देखते हैं, इसका बताएंगे क्या होगा। अंशुल कह रहे सर बताओ। अरे अंशुल मैंने आपको बताया ना अभी कि Unacademy के लर्नर्स ऐप को इंस्टॉल कीजिए, ठीक है। लर्नर्स ऐप को इंस्टॉल करते ही आप SSC सेक्शन में जाओगे ना, तो वहाँ पर आपको जो है गेट सब्सक्रिप्शन आएगा, प्लस कोर्सेज का आएगा गेट सब्सक्रिप्शन, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ पे डिस्काउंट कोड लिखना आएगा, तो वहाँ पर आप डिस्काउंट कोड में डाल देना प्रतियोगिता मंत्रा। ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे बॉटम में लिखा हुआ है प्रतियोगिता मंत्रा, ये वाला आप डाल देना बिना स्पेस के, तो वहाँ पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। फिर वहाँ पे आपको पेमेंट गेटवे आएगा, उस पर आप पेमेंट गेटवे कर लेना।
ठीक है, तो वो आप प्रोसीजर करोगे तो उस प्रोसीजर से आपको मिल जाएगा। बताओ, अगर पैथोलॉजिस्ट का कोड आपको दे रखा है तो आपसे पूछ रहा है कि कंट्रोवर्सी का क्या होगा, बोलिए। क्लास कब से चलेगी सर? क्लास तो चली रही है। अनअकै-, अगर मैं Unacademy की बात करूं तो Unacademy Plus पे क्लासेस रेगुलर है, चल रही है, वहाँ पे एजुकेटर्स क्लास ले रहे हैं। अगर आप इस यूट्यूब की बात करोगे तो यहाँ पर आपकी 345 से क्लास हो रही है। ये जो क्लास जो आप देख रहे हो ये आपकी 345 टू 445 की क्लास है, ठीक है। जय कह रहे हैं 4 होगा, आइवरी कह रहे हैं 4, ठीक है। देखो यहाँ पर लॉजिक क्या है, अगर आप इस क्वेश्चन को लगाओगे थोड़ा तो पैथोलॉजिस्ट का आपको क्या दे रखा है, ये दे रखा है, जरा बनाओ, ठीक है। इसका कोड क्या है बताओ, पी आई यही है ना। अब देखो ये पैथोलॉजिस्ट का कोड ये मालूम है। अब आपको ये देखना है, देखो सबसे पहले तो मैं आपको एक तरीका बताता हूँ, एक ट्रिक बताता हूँ। ट्रिक क्या बोलता है कि जब भी कोई वर्ड आपको दिया हो तो उस वर्ड में अगर आप देखो कि बहुत बड़ा वर्ड हो, ठीक है, अगर वो वर्ड थोड़ा बड़ा हो तो आप क्या करो, उसको बाइफर्केट कर लो, मतलब उसका हाफ कर लो, तो बेटर होगा। जब आप उसका हाफ करोगे ना तो चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगी, ठीक है। अब देखो अगर आप इसको हाफ करोगे, दो दो चार दो दो चार एक पाँच, फिर दो दो चार एक पाँच, इसको यहाँ से यहाँ हाफ कर लो और यहाँ एल से के कर लो, ठीक है। अब देखो पी क्यू यहाँ से यहाँ क्या हो रहा है, प्लस वन हो रहा है, हो रहा है ना। पी से क्यू क्या हो रहा है, plus one, then A to B plus one plus one plus one and plus one.
ठीक है, सभी लेटर्स में क्या हो रहा है आपके, प्लस वन प्लस वन हो रहा है। उसी तरह से एल से के क्या हो रहा है, माइनस वन हो रहा है, और यहाँ से यहाँ आपका क्या होगा, माइनस वन होगा, जरा देख लो, लेकिन क्रॉसिंग होगा। ओ से एन क्या होगा, माइनस वन, जी से एफ क्या होगा, माइनस वन, आई से एच माइनस वन, एच से आर माइनस वन और टी से एस माइनस वन, यानी कि लेटर हाफ में क्या हो रहा है आपका, माइनस वन हो रहा है। अंशुल कह रहे हैं सर क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है, मैं आपको समझा रहा हूँ, वही तो क्वेश्चन समझा रहा हूँ। देखो कि पैथोलॉजिस्ट के जो पहले पांच लेटर्स हैं उसका रिवर्स में क्या करोगे, प्लस वन करोगे, जो छठा लेटर है उसमें माइनस वन करोगे, और जो बाकी के आखिरी के पांच लेटर्स हैं उसमें रिवर्स में क्या करोगे आप, माइनस वन करोगे। तो उसी तरह से आपसे बोल क्या रहा है कि कंट्रोवर्सी का निकालना है, लगाओ कंट्रोवर्सी का, कंट्रोवर्सी, ठीक है। तो कंट्रोवर्सी क्या हो जाएगा देखो, तो पहले पांच को अलग कर लो, फिर ओ को भी अलग कर लो, आखिरी पांच अलग हो जाएगा। पहले पांच में क्या होगा आपका, प्लस वन होगा, ठीक है, यहाँ पे आपका माइनस वन होगा, और ये लेटर हाफ में क्या होगा आपका, माइनस वन होगा। क्लियर है। अब देखो यहाँ पर आपका जो है प्लस वन है, इसका मतलब आर से क्या हो जाएगा, एस होगा, टी का हो जाएगा यू, एन का हो जाएगा ओ, ओ का पी और सी का डी, यही होगा ना, बोलेंगे। उसी से ओ में माइनस वन करा तो क्या होगा, एन होगा, ठीक है, और यहाँ भी माइनस वन करा तो वाई में माइनस वन तो एक्स होगा ना, बोलिए। देन एस का क्या हो जाएगा, R Q D and U. तो ये आपका कहाँ पर आंसर दिया हुआ जरा बताना, S U O P D N X R Q D U, option number A will be the right answer. B नहीं होगा, ए होगा। देखो ना इसको, S U O P D N X R Q D U, option number A जो होगा आपका सही आंसर होगा। समझ आया? बोलिए, क्वेश्चन सभी को क्लियर है? बोलिए, अगर क्लियर है तो चैट में कमेंट करके बता देना मुझे, ठीक है। देखो जब भी मैं आपको तरीका बता रहा हूँ कि जब भी कोई वर्ड बड़ा दिया हो coding decoding में, जब भी कोई वर्ड बड़ा हो, लेंदी हो, तो उसको क्या करो, हाफ कर लो, बेटर होगा। तो हाफ करके फिर क्या करोगे, चीज़ों को रिवर्स कर लो, जैसा मैंने आपको ट्रिक बता दिया यहाँ पे, ठीक है। चलिए तो एक सवाल और लेंगे यहाँ पर जो थोड़ा सा अच्छा होगा, बीच में तो ऐसे बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन और ले रहा हूँ, ठीक है, जो थोड़ा सा डिफरेंट होगा, ठीक है। इसका बताएंगे क्या होगा। अब देखिए आपके स्क्रीन पे एक क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ, ये कह रहा है if Richard is coded as this, अगर रिचार्ड का कोड दे रखा है, आपसे पूछा है कि विकेट का क्या होगा। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन जो है थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ये विकेट के जगह पे आप विकेट्स का लगा लो, ठीक है। मैं फिर से बता रहा हूँ, विकेट के जगह पे विकेट्स का बताओ क्या होगा। चलिए इसका बताएंगे।
बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका। देखो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि रिचर्ड का अगर आपको दे रखा है, ठीक है, तो लिखो सबसे पहले रिचर्ड, क्या कोड है इसका, W R I Z I, यही है ना। अब देखो मैंने आप लोगों को एक बात कहा था, क्या कहा था कि सबसे पहले आपको ये देखना है कि जब भी लेटर्स हो, लेटर्स में आप सबसे पहले देखोगे अपोजिट लेटर्स। जब अपोजिट नहीं मिले तब आप क्या करो, तब आप जो है पोजीशन ऑफ लेटर्स देखो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि आर का अपोजिट कहीं आपको दिख रहा है, तो आप देख रहे हो आर का अपोजिट क्या है, आई, ठीक है। अगर आप डी की बात करो तो डी का अपोजिट क्या है आपका, डब्ल्यू है, यानी कि पहले का अपोजिट आपका आखिरी है और आखिरी का अपोजिट क्या है, पहला है, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। इसके बाद आप देख रहे हो कि आई का अपोजिट क्या है, दूसरा जो लेटर है आई, उसका अपोजिट आपका आर है, और सी का अपोजिट क्या है आपका, एक्स। फिर एच का अपोजिट क्या होगा, एस होगा, और ए का अपोजिट होगा जेड, और आर का अपोजिट क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा। यानी कि इस क्वेश्चन में जो लॉजिक आप देख रहे हो वो क्या देख रहे हो कि पहला का आखिरी हो रहा है, आखिरी का पहला हो रहा है अपोजिट, और फिर क्रॉसिंग हो रहा है, एज इट इज हो रहा है, फिर आपका क्रॉसिंग या क्रिस क्रॉस हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर जो लॉजिक लग रहा है वो लग रहा है अपोजिट लेटर्स का, अपोजिट लेटर्स का। उसी तरह से आप क्या करोगे, विकेट्स का लगाओगे, लगा लो विकेट्स का।
क्या हो जाएगा विकेट्स का, जरा बताएंगे। देखो विकेट्स में पहला का आखिरी होगा तो डब्ल्यू का अपोजिट क्या होता है, डी, और एस का अपोजिट क्या होता है जरा बताएंगे, एच होता है, ठीक है। फिर यहाँ पे आपका क्रिस क्रॉस होगा, एज इट इज होगा, क्रिस क्रॉस होगा। तो देखो सी का अपोजिट एक्स हो जाएगा, आई का अपोजिट आर हो जाएगा, के का अपोजिट पी हो जाएगा, टी का जी हो जाएगा, ई का वी हो जाएगा, यानी कि ये आपका सही आंसर होगा। समझ आ रहा है? यानी कि X H X R P G V D, option number B will be the right answer, B आपका सही जवाब होगा। ये क्लियर है आपको? बताएंगे स्टूडेंट्स, बताएंगे चैट में कमेंट करके बताओ क्या आपको ये सवाल समझ में आ गया। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, बहुत बार रिपीट हुआ है ऐसे क्वेश्चंस, ठीक है। बताओ यहाँ तक कुछ डाउट है किसी को? ऑल क्लियर? ठीक है, चलो तो आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी। Got it?
अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी तैयारी Unacademy Plus से करिए। Unacademy की लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करिए, अपना एग्जाम चूज करिए और उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पर करने के बाद आपको रेफरल कोड की जगह डिस्काउंट कोड एंटर करना है PMYT। ये डिस्काउंट कोड एंटर करते ही आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और ये डिस्काउंट कोड पूरे Unacademy पर वैलिड है, भले ही आप UPSC, SSC, bank, CDS, NDA, state PSC, UGC, IIT, NEET किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं PMYT ये डिस्काउंट कोड लगाइए, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा।